अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है तैमूर परवेज़ और अब हम ऑटोकैड सिविल और आर्किटेक्चर के ऊपर डिस्कस करेंगे कि AutoCAD 2015 सिविल और आर्किटेक्चर क्या है और इस पर किस तरह काम किया जाता है। तो स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने AutoCAD मैकेनिकल 2015 के ऊपर डिस्कस किया था और AutoCAD 2015 के ट्यूटोरियल्स भी आपने देखे होंगे और उम्मीद है कि आपको अच्छे भी लगे होंगे, आपने उन पर काम भी किया होगा और आपको वो प्रोफेशनल तौर पर AutoCAD मैकेनिकल के ऊपर आप ड्राफ्टिंग्स और आपने मैकेनिकल स्ट्रक्चर, मैकेनिकल मॉडलिंग्स वगैरह ड्रॉ करने सीख लिए होंगे और आप खुद भी कोई भी आपके पास ऑब्जेक्ट सामने है तो आप उसे AutoCAD के ऊपर बना सकते होंगे, थ्री डी मॉडलिंग कर सकते होंगे। तो अब हम AutoCAD सिविल और आर्किटेक्चर के ऊपर डिस्कस करते हैं। तो AutoCAD के बारे में तो आपको पता चल गया होगा कि AutoCAD है क्या, AutoCAD पे काम किस तरह करते हैं, क्योंकि हमने इससे पहले भी AutoCAD 2015 मैकेनिकल के अलावा भी हमने एक AutoCAD 2007 के ऊपर काम किया था जो कि सिविल और आर्किटेक्चर पे हमने कंप्लीट काम किया था। तो स्टूडेंट्स, AutoCAD मैकेनिकल और सिविल ये अलग अलग से कोर्सेज तो अलग अलग से हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर हम एक ही यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको AutoCAD 2015 मैकेनिकल में भी आपको मैंने बताया था, क्योंकि इसमें जो वर्क स्पेसेस हैं वो आपके मॉडलिंग के लिए भी है, आपके आपके सिविल और आर्किटेक्चर ड्राइंग्स या डिज़ाइंस के लिए भी है। तो आप उनमें से जो भी मॉडलिंग है, जो भी वर्क स्पेस आप यूज़ करोगे, चाहे आपने अगर अगर मैकेनिकल का काम करना है तो मैकेनिकल के लिए आपने जो वर्क स्पेस यूज़ करना है वो थ्री डी मॉडलिंग यूज़ करना है, और सिविल के लिए जो आप काम करोगे तो सिविल में आप जो ड्राइंग्स वगैरह बनाओगे तो उसके लिए आप ड्राफ्टिंग वगैरह पे काम करोगे। इसके अलावा थ्री डी बेक से AutoCAD बेसिक भी है, इसमें जो इसका वर्क स्पेस है उस पर भी आप काम करते हैं। तो सिविल और मैकेनिकल में फ़र्क ये होता है कि सिविल थोड़ा सा आपका सिविल में जो असेंबलीज वगैरह बनानी होती हैं या फिर आपने जो ड्राइंग्स बनानी है या काम करना है तो वो सारी की सारी आप सॉलिड एडिटिंग के ऊपर काम करते हो, कंप्लीट आप सॉलिड एडिटिंग बनाते हो और आपने जो भी वो चीज़ बनानी है वो सॉलिड अपने काम करना होता है। जबकि सिविल में हम सॉलिड भी करते हैं, लेकिन सिविल में हम इतना ज़्यादा हमारे पास टफ काम नहीं होता, हम इतना ज़्यादा टफ काम इतने मुश्किल आपके ऑब्जेक्ट्स नहीं होते कि जो आप AutoCAD मैकेनिकल में बनाओगे। तो AutoCAD सिविल जो है आपके पास, जो हम जिस पे काम कर रहे हैं, तो इसमें आप AutoCAD मैकेनिकल का भी काम कर सकते हो, सिविल का भी काम कर सकते हो और आप इलेक्ट्रिकल का भी काम कर सकते हो, लेकिन इलेक्ट्रिकल के सिर्फ सिंबल होते हैं, वो सिंबल आपको बनाने पड़ते हैं। तो उसके लिए जो AutoCAD इलेक्ट्रिकल है तो हम ऑटोकैड इलेक्ट्रिकल के ऊपर भी काम करेंगे, लेकिन उसके बारे में भी आपको समझा देता हूँ कि ऑटोकैड इलेक्ट्रिकल जो है तो उसके अंदर सिंबल्स वगैरह कंप्लीट बने हुए होते हैं। और अगर आपने, अगर फॉर एग्जांपल आप इलेक्ट्रिकल पे काम करते हुए, क्योंकि जो लोग इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं या फिर इलेक्ट्रिकल पे काम करते हैं उनको पता होगा कि अगर उसमें कोई सर्किट आपका सही नहीं बना हुआ तो वहाँ पे वो ऑटोकैड आपको इस चीज़ को बता देता है कि यहाँ पे सर्किट सही नहीं है। या फिर आपने जो सिंबल होते हैं बिल्ट इन सिंबल उसमें बने हुए होते हैं, आपको सिंबल बनाने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन ऑटोकैड सिविल में आप सिविल के भी कुछ सिंबल्स होते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा सिंबल नहीं होते, जबकि इलेक्ट्रिकल की कंप्लीट सिंबल लिस्ट होती है इलेक्ट्रिकल ऑटोकैड में। तो जब हम इलेक्ट्रिकल ऑटोकैड पे काम करेंगे तो आपको सही समझ आ जाएगी। तो ऑटोकैड के इस ऑटोकैड पे हम डिस्कस करते हैं। तो इससे पहले मैं ऑटोकैड के आपको बताऊंगा कि ऑटोकैड में इंस्टॉलेशंस के दौरान या फिर आप जब ऑटोकैड को डाउनलोड करेंगे, करने में जब आप इंस्टॉल करेंगे तो उसमें आपने इसके जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो क्या क्या होनी चाहिए, तब आपका ऑटोकैड जाके इंस्टॉल होगा। तो क्योंकि इससे पहले वाला जो मैंने ऑटोकैड आपको बताया था या फिर ऑटोकैड के अलावा जो हमने काम किया था या जो जो हमने मेन हमने ऑटोकैड के अलावा जो है तो Corel Draw, Photoshop, N page, Office, तो इन पे भी हमने काम किया था। तो इसके लिए कुछ स्टूडेंट्स ऐसे थे कि जिनके पास सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं हो रहे थे, क्योंकि उनके सिस्टम पी फोर, पी थ्री थे, पी थ्री से भी आ, मतलब आपके पी टू से थोड़ा सा अपग्रेड थे, तो उनमें ना तो उनके हार्ड डिस्क में या फिर स्पेस नहीं होता था या फिर उनकी रैम में मसला होता था, इस वजह से इंस्टॉल नहीं हो सकते थे। तो इसलिए मैंने ऑटोकैड में आ, आपको ये लेसन बनाने से पहले मैंने सोचा कि मैं इसके आपको आ, बता दूं कि इसमें सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या क्या होती है। तो अपने लेसन की तरफ चलते हैं। तो पहले हम सिस्टम रिक्वायरमेंट देखते हैं, सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या है। तो उसके लिए मैं नेक्स्ट स्लाइड में आता हूँ। तो सिस्टम रिक्वायरमेंट जो है आपके पास ऑटोकैड की वो क्या है, तो ऑटोकैड 64 बिट और 32 बिट पे भी आप काम कर सकते हैं। तो 64 बिट या 32 बिट जो भी है उसके लिए आपके पास window 7, window 8, window 8.1 professional या एंटरप्राइज होनी मस्ट है। विंडो एक्सपी पे काम नहीं होगा। सीपीयू जो आपका है वो ए एम डी 64 का होना चाहिए, 64 with S S E two technology का होना चाहिए। S S E two technology जो है ये आपकी जनरेशन हैं, जो कि आपके प्रोसेसर की जनरेशन हैं। तो प्रोसेसर दो टाइप्स के होते हैं, एक ए एम डी कंपनी का होता है, दो कंपनी जो प्रोसेसर डिज़ाइन करते हैं, एक ए एम डी कंपनी होती है और एक इंटेल होती है। तो ये दोनों कंपनी डिज़ाइन करते हैं। और अगर ए एम डी के अलावा आपके पास इंटेल का प्रोसेसर है, तो क्योंकि सबसे ज़्यादा इंटेल का प्रोसेसर यूज़ किया जाता है, तो इंटेल का अगर प्रोसेसर है तो वो आपका पेंटियम 4 से अप ग्रेड होना चाहिए। मीन आपका जो सिस्टम है वो S S E two technology का होना चाहिए और मेन आपका dual core, core to do या इससे अप होना चाहिए आपका सिस्टम।
मेमोरी इसकी फोर जी बी रैम होनी चाहिए मिनिमम जो आपके पास मेमोरी होनी चाहिए वो फोर जी बी होनी चाहिए और रिकमेंडेड जो है वो एट जी बी है। मीन आप अगर आपके पास एट जी बी हो तो बेस्ट है, क्योंकि आपका जितना भी काम होता है उसके लिए आपकी रैम, आपने जो भी जितना भी काम करना होता है, चाहे आपने सिंगल यूज़र मल्टी यूज़र हैं, सिंगल यूज़र हैं, या फिर आपने फॉर एग्जांपल आपने एक वक्त में काफ़ी सारे काम करने हैं, रेंडरिंग भी करनी है, डाउनलोडिंग भी करनी है, तो उसकी वजह से आप मेमोरी अगर अच्छी रखें तो आपकी रैम अगर अच्छी होती है तो उस पर काम आसानी से हो जाता है, आपका सिस्टम हैंग नहीं होता और स्पीड भी सही रहती है। क्योंकि आपका डेटा जितना भी आप जो काम कर रहे होते हैं, मीन आपने एक प्रोजेक्ट बनाया हुआ है तो प्रोजेक्ट जब बना रहे होते हैं तो उसका जो वो जो स्टोर हो रहा होता है वो प्रोजेक्ट, तो वो आपकी रैम के अंदर स्टोर हो रहा होता है। अगर रैम का साइज़ कम है तो उसमें वो स्टोर तो हो रहा होगा लेकिन वो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगी आपका सिस्टम। तो वो जो डेटा आपका होता है वो स्टोर जो हो रहा होता है वो रैम के अंदर हो रहा होता है। जो ही आपके स्विच ऑफ होता है या फिर लाइट ऑफ हो जाती है या आपका सिस्टम ऑफ हो जाता है तो आपका डेटा सारा का सारा अरेज हो जाता है, क्योंकि वो रैम में उस टाइम वो जब आप काम कर रहे होते हो तो उसका वो डेटा सारा का सारा उस रैम के अंदर सेव हो रहा होता है। और जब आप उसे सेव करते हो तो वो रैम से हट के आपका सिस्टम, आपका हार्ड डिस्क में डेटा सेव हो जाता है। तो इसलिए जब आप काम कर रहे होते हो, प्रोसेसिंग जब आप कर रहे होते हो या फिर अपने कोई भी जब काम कर रहे होते हो, रेंडरिंग वगैरह कर रहे होते हो, तो वो डेटा रैम में सेव हो रहा होता है। रैम उसको एक्सेस कर रही होती है, रैम एक्सेस कर रही होती है उसको। उसके अलावा आपका जो ग्राफिक कार्ड होना चाहिए, मीन आपका अगर आप चाहते हो, आपने अगर थ्री डी मॉडल्स बनाए हैं, आप उसे रेंडर कर रहे हो, आपने उसकी रेजोल्यूशन आप चाहते हो अच्छी हो, तो अच्छी रेजोल्यूशंस के लिए आपके पास जो कार्ड होना चाहिए ग्राफिक कार्ड, तो वो आपका होना चाहिए twelve eighty by ten twenty four pixels का होना चाहिए, या फिर सिक्सटीन हंड्रेड और ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल्स का होना चाहिए, जो कि इसके अच्छे कलर होंगे। हार्ड डिस्क का स्पेस जो है वो आपका इंस्टॉलेशन के दौरान एट जी बी होना चाहिए, eight G B hard disk space होना चाहिए, फ्री होनी चाहिए हार्ड डिस्क। और एट जी बी इंस्टॉलेशन और डाउनलोडिंग दोनों के टाइम आपके पास तकरीबन इतना स्पेस होना चाहिए। और उसके अलावा फोर जी बी स्पेस आपकी प्रोग्राम्स फाइल्स के लिए भी होना चाहिए मस्ट है। पॉइंटिंग डिवाइस में माउस आपके पास, मीडिया, ब्राउज़र्स तो ये आपके सिस्टम में होते हैं। ब्राउज़र आपका इंटरनेट एक्सप्लोर, तो चाहे आप विंडो एक्सपी करें, विंडो सेवन करें, ना एट करें, एट पॉइंट वन करें, तो उसमें इंटरनेट एक्सप्लोर ज़रूर होते हैं। हाँ, डॉट नेट फ्रेमवर्क जो है ये आपका इंपॉर्टेंट है, तो डॉट नेट फ्रेमवर्क 4.5 होनी मस्ट है। अगर ये 4.5 नहीं है और आप जब डाउनलोडिंग के बाद आप इंस्टॉलेशन कर रहे हो, तो इंस्टॉलेशन करते हुए अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्ट है तो आपसे ये कहेगा कि आप अगर आपके पास डॉट नेट फ्रेमवर्क का वर्जन जो है वो ओल्ड वर्जन है, आप उसे अपडेट करना चाहते हो तो आपने उसे अपडेट करना है, तब आपके पास ऑटोकैड इंस्टॉल होगा, अदरवाइज ये एरर दे देगा।
तो डॉट नेट फ्रेमवर्क आपके पास 4.5 होनी मस्ट है। उसके अलावा कुछ एडिशनल रिक्वायरमेंट्स हैं थ्री डी मॉडलिंग के लिए। अगर आप थ्री डी मॉडलिंग पे भी काम कर रहे हो तो हम कुछ थ्री डी मॉडलिंग के हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, लेकिन हम उसे रेंडर वगैरह, कैमरा एनिमेशन वगैरह कम देंगे, क्योंकि वो ऑटो कैड में इतना खास काम नहीं होता। उसके लिए थ्री डी स्टूडियो मैक्स या फिर माया पे हम काम करते हैं। तो थ्री डी स्टूडियो मैक्स और माया भी आपके पास ऑटोडेस्क के सॉफ्टवेयर हैं जो कि बहुत एडवांस सॉफ्टवेयर हैं, एनिमेशंस या फिर आपके कैमराज और आपने फॉर एग्जांपल कोई मटेरियल अप्लाई करना है, कैमराज वगैरह लगाने हैं या फिर आपने रेंडरिंग करनी है, मॉडलिंग वगैरह करनी है, तो उसके लिए आप थ्री डी मैक्स या माया को यूज़ करते हैं। डिस्क स्पेस जो आपका नाइन जी बी होना चाहिए, अवेलेबल होना चाहिए डिस्क स्पेस इंस्टॉलेशन के दौरान। तो ये थी इसकी जी एडिशनल रिक्वायरमेंट्स और सिस्टम रिक्वायरमेंट्स आपके ऑटो कैड की। अब चलते हैं जी ऑटो कैड। तो ऑटो कैड होता है क्या है? तो ऑटो कैड बेसिकली दो लफ्ज़ से मिलकर बना है, ऑटो एंड कैड से। ऑटो का मतलब होता है ऑटोमेटिक और कैड होती है हमारे पास कंप्यूटर एडेड ड्राफ्टिंग या फिर इसको कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन या फिर कंप्यूटर एडेड ड्राइंग्स भी कहा जाता है। तो मीन आप कंप्यूटर के थ्रू जब आप कोई काम करते हो, कोई ड्राफ्टिंग बनाते हो, ड्राइंग या डिज़ाइन बनाते हो, तो आप उसको कैड कहोगे और वो कैड जो आप ऑटोमेटिकली आपने सिर्फ यूनिट सेट करके आपने काम करना है तो वो आपका ऑटोमेटिक कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन हो जाएगा। इसके अलावा ड्राफ्टिंग जो होती है, ड्राफ्टिंग होती क्या है? तो ड्राफ्टिंग होती है जब आप कोई भी काम करते हो किसी भी स्पेसिफिक मेजरिंग यूनिट के थ्रू या या फिर आपने कोई भी काम करना है अप्रोक्सीमेट लेंथ के थ्रू। मीन अगर आप कोई काम कर रहे हो या फिर कोई प्रोजेक्ट, कोई जॉब्स वगैरह बना रहे हो, कोई प्रोजेक्ट्स बना रहे हो, तो उसमें एक तो आ, आपने ड्राफ्टिंग अगर आ, उसमें देनी है तो ड्राफ्टिंग आप अगर कर रहे हो तो उसमें आप स्पेसिफिक मेजरिंग यूनिट के थ्रू आप काम करोगे, चाहे वो सेंटीमीटर में आप काम कर रहे हो, उसके अलावा आप इंचेस में काम कर रहे हो, फीट्स में काम कर रहे हो, तो उसके लिए आप पास ड्राफ्टिंग होनी मस्ट है। और उसके अलावा भी अगर आप अप्रोक्सीमेटली लेंथ के ऊपर काम कर रहे हो, आप अंदाजे के मुताबिक लेंथ वगैरह दे के काम कर रहे हो, तो उस पर भी आप काम कर सकते हो। तो जो लोग सही प्रोफेशनल डिज़ाइनर होते हैं या प्रोफेशनल जो काम करते हैं तो वो ड्राफ्टिंग में स्पेसिफिक मेजरिंग यूनिट के थ्रू काम करते हैं, अप्रोक्सीमेटली लेंथ के ऊपर काम नहीं करते। तो ड्राफ्टिंग होता है क्या है? तो ड्राफ्टिंग का यहाँ पे क्या कह रहा है कि ड्राफ्टिंग क्या होता है, तो कहता है कि drafting is a term used to refer to the systematic representations and dimensional specification of mechanical and architectural structures. Drafting is one of the key components involved for those that study architectures. तो ड्राफ्टिंग ऐसी चीज़ है कि जो लोग आर्किटेक्चर के बारे में स्टडी करते हैं, आर्किटेक्चर पे काम कर रहे होते हैं, तो वो ड्राफ्टिंग के थ्रू ही अपने प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाते हैं और जो भी काम वो कर रहे होते हैं स्पेसिफिक आप कोई भी चीज़ ड्रॉ कर रहे होते हैं तो थ्रू ड्राफ्टिंग पे ही कर रहे होते हैं। तो ड्राफ्टिंग बेसिक चीज़ होती है, आपने कोई भी प्रोजेक्ट बनाना है तो आप प्रोजेक्ट बनाने से पहले आपने साइट का विजिट करना है, कौन सी साइट के ऊपर आपने काम करना है, मीन आपने कोई घर बनाना है तो उसके लिए आप वो जगह देखेंगे, जगह देखने के बाद उसमें आप रफ से आप ड्राफ्टिंग खुद से हाथ से बनाएंगे, फिर कंप्यूटर के ऊपर आप उस ड्राफ्टिंग को सही तरह से आपने मीन कंप्लीट आप लेंथ वगैरह दे के आपने बनानी है। बनाने के बाद उसको फिर आ, पहले आपने उसे टू डी में सारा डिज़ाइन करना है, मीन ड्राफ्टिंग उसकी बनानी है, ड्राफ्टिंग पर उसके थ्री डी मॉडल्स बनाने हैं और उसके फ्रंट एलिवेशंस बनाना है, साइड एलिवेशंस बनाने हैं। तो ये सारे काम ड्राफ्टिंग के बाद ही आप करते हैं। तो ऑटोकैड सिविल में हम यही काम करेंगे सारे के सारे। हमने सिंपल टू डी ड्राइंग्स भी बनानी है, ड्राफ्टिंग भी करनी है, मीन ड्राफ्टिंग बाद थ्री डी मॉडल्स भी क्रिएट करने हैं, फ्रंट एलिवेशंस बनाने हैं, स्टेयर्स बनानी है, ब्रिज बनाने हैं, तो हम सारा प्रोफेशनली काम इस पर करेंगे। उसके अलावा यहाँ पे कहते हैं कि whenever we draw any object by the help of approximate length then we are creating drafting. कि जब भी हम कोई काम या कोई भी चीज़ बनाते हैं एक अप्रॉक्सीमेट लेंथ के थ्रू, या फिर यहाँ पे अप्रॉक्सीमेट लेंथ लिखा हुआ है, लेकिन इसके अलावा अगर आप स्पेसिफिक मेजरिंग यूनिट के थ्रू भी अगर बनाते हो तो वो ड्राफ्टिंग होती है। तो ड्राफ्टिंग की जो टाइप्स होती हैं, तो नॉर्मल ड्राफ्टिंग की टू टाइप्स हैं, map and drawings. Map and drawings में फ़र्क क्या होता है उसके ऊपर डिस्कस करते हैं। तो मैप जो होता है वो होता है जी, आप जब भी कोई काम या कोई चीज़ बनाते हो एक अप्रॉक्सीमेट लेंथ पे जब आप काम कोई बनाते हो तो उसको आप मैप कहते हो। For example map of world, जैसे दुनिया का नक्शा, और दुनिया का नक्शा जो है अंदाजे के मुताबिक है, इसमें आ, मतलब कंप्लीट इसका अभी आ, अब जो है शुरू में जब ये सारा नक्शा बनाया गया था, जिस टाइम ड्राफ्टिंग का टाइम नहीं था, दौर नहीं था, तो उस टाइम ये अंदाजे के मुताबिक हुआ था। उसके बाद इसका जो नक्शा है अब तो इसका तकरीबन हर चीज़ के बारे में आपका डेटाबेस आ गया कि आपका डेटा कंप्लीट कि इसका कितना रकबा है, इस एरिया का कितना रकबा है, इस एरिया का कितना रकबा है, तो ये रकबा भी इसका थोड़ा हो गया है। लेकिन ये भी अंदाजे के मुताबिक, क्योंकि हमें नहीं पता कि समंदर का कितना ज़्यादा समंदर फैला हुआ है, हम तो परसेंटेज में बता रहे होते हैं। लेकिन समझे कि यहाँ पे इसमें कुछ कुछ एरिया या कुछ जगह जो है वो अंदाजे के मुताबिक है और कुछ पे कंप्लीट आपका स्पेसिफिक मेजरिंग यूनिट के थ्रू भी काम किया हुआ है। तो ये जी for example map of world जो है ये भी आपका अप्रॉक्सीमेटली इस पर काम किया हुआ है, लेंथ दी हुई है। मैप क्या होता है? ड्राइंग। तो ड्राइंग होती है whenever we draw any object by the help of specific measuring unit then we are working and creating और ड्राइंग्स। कि जब भी आप कोई काम बनाते हो, कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हो एक स्पेसिफिक मेजरिंग यूनिट के थ्रू, तो वो आपका ड्राइंग्स होती है। जैसे कि घर का नक्शा, ड्राइंग्स ऑफ होम, होम का नक्शा, और आ, देख सकते हैं आपको आ, आपको सामने नज़र भी आ रहा होगा घर का नक्शा जो बना हुआ है, ड्राइंग्स ड्राइंग्स। ऑटोकैड होता है क्या है? तो ऑटोकैड का पहले भी तकरीबन आपको कंप्लीट पता चल गया कि ऑटोकैड होता क्या है। तो ऑटोकैड एक ऑटोडेस्क कंपनी है, उसका एक सॉफ्टवेयर है, और उसके अलावा Autodesk software application that is used for drafting और इंजीनियरिंग डिज़ाइन। कि ऑटोकैड एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो इंजीनियरिंग या फिर ड्राफ्टिंग डिज़ाइन के लिए यूज किया जाता है। The CAD is the term can stand for either computer aided design और कंप्यूटर एडिट ड्राफ्टिंग। तो जो कैड की टर्म यूज़ की गई है, कैड आपका कंप्यूटर एडिट ड्राइंग या फिर कंप्यूटर एडिट ड्राफ्टिंग भी कैड को कहा जाता है। And is use to assist architect and engineer to draw 2D और 3D drawings और मॉडल्स। तो ऑटोकैड के ऊपर जो इंजीनियर्स या फिर आर्किटेक्ट इंजीनियर हो गए हैं, जो भी इंजीनियर, चाहे मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, सिविल है, कोई भी इंजीनियर है, तो वो ऑटो कैड के ऊपर ही काम करके आपके आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है तो वो अगर आपने फॉर एग्जांपल उसने कोई प्रोजेक्ट बनाना है, कोई ड्राइंग्स वगैरह बनानी है, एक होम बना, घर बना हुआ है, तो उस घर में जो वायरिंग्स वगैरह का पूरा वायरिंग्स के बारे में बताना है कि कहाँ पे कौन सा पॉइंट है, कहाँ पे कौन सा पॉइंट है, तो वो भी ऑटो कैड के ऊपर काम करेगा। मैकेनिकल स्ट्रक्चर ड्रॉ हो रहा है तो वो भी ऑटो कैड के ऊपर ही ड्रॉ होगा। और गाड़ी फॉर एग्जांपल गाड़ियाँ जो बनी हुई हैं, गाड़ियों के जितने भी स्ट्रक्चर्स बनते हैं तो सारे के सारे ऑटो कैड के ऊपर पहले बनते हैं, उसके बाद वो सारी असेंबली उसकी होती है। और इसी तरह सिविल का जो काम हो रहा है ऑटो कैड के ऊपर डिज़ाइन हो रहा है। मेन अगर ऑटो कैड नहीं भी है तो उससे ऑटो कैड से पहले, जब ऑटो कैड नहीं था उससे पहले लोग जो थे वो रफ काम करते थे, वो मेन अपने पास पेज पे वो ड्राफ्टिंग करते थे और वो भी बहुत ज़बरदस्त ड्राफ्टिंग करते थे तकरीबन। तो अब ऑटो कैड है तो ऑटो कैड एक लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है, लेटेस्ट चीज़ है, टेक्नोलॉजी है, तो इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा आसानी हो गया काम करने में। आप आसानी से इस पर काम कर सकते हैं और इसके थ्रू आप ड्राइंग्स, टू डी ड्राइंग्स या फिर थ्री डी ड्राइंग्स भी बना सकते हैं, मॉडल्स बना सकते हैं। तो ऑटो कैड का जो इंटरफेस है वो आपको सामने नज़र आ रहा होगा। ऑटो कैड का इंटरफेस ये आपको सामने नज़र आ रहा है कंप्लीट। तो ये हम जब ऑटो कैड पे काम करेंगे तो मैं आपको इंटरफेस डिस्कस करूंगा कि ये होता है क्या, उसमें कहाँ पे कौन सी टूल्स हैं और क्या क्या सारी चीज़ें आपको डिस्कस करूंगा। रिबन इंटरफेस जो है तो वो है वर्क स्पेस। तो वर्क स्पेस आपके जो होते हैं ऑटो कैड में, इस AutoCAD 2015 में जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो इसके वर्क स्पेस है। तो इन्हीं वर्क स्पेस के ऊपर हम जो काम करते हैं, जिस तरह हमने ड्राफ्टिंग करनी है तो ड्राफ्टिंग के लिए ड्राफ्टिंग इन्वेशंस वर्क स्पेस है, मॉडलिंग के लिए थ्री डी मॉडलिंग है और थ्री डी बेसिक्स। इसके अलावा भी आप वर्क स्पेस बना सकते हैं। तो ये वर्क स्पेस बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने अगर मॉडलिंग करनी है थ्री डी मॉडलिंग, तो थ्री डी मॉडलिंग के लिए आप सिर्फ थ्री डी मॉडलिंग का वर्क स्पेस यूज़ करेंगे। तो मेन वर्क स्पेस यहाँ पे दो हैं, थ्री डी मॉडलिंग और ड्राफ्टिंग इन्वेशंस, इनके ऊपर हम काम करेंगे। थ्री डी मॉडलिंग जो होता है, इसका जो थ्री डी मॉडलिंग जो वर्क स्पेस होता है, तो थ्री डी मॉडलिंग वर्क स्पेस आपके सिंपल थ्री डी पे काम करने के लिए या थ्री डी के आपने स्ट्रक्चर ड्रॉ करने हैं या फिर आपने for example mechanical structure draw करने हैं, तो उसके लिए आप थ्री डी मॉडलिंग को यूज़ करते हैं। थ्री डी मॉडलिंग में हम मैश मॉडलिंग हो गया है, सरफेस मॉडलिंग हो गई है, या फिर सॉलिड एडिटिंग हो गई है, और इसके अलावा भी थ्री डी वर्क सारे के सारे इसमें हम करते हैं। और सॉलिड वर्क के ऊपर हम थ्री डी मॉडलिंग का यूज़ करते हैं। मीन हमने जब थ्री डी काम करना है उसके लिए हम यूज़ करेंगे।
और जो आपका ड्राफ्टिंग इन्वेशंस जो होता है, ये आपका टू डी ड्राइंग्स बनाने के लिए काम आता है। और टू डी ड्राइंग्स जितनी भी आप बनाते हो आप ड्राफ्टिंग एंड इन्वेशंस पे आप वो बनाते हो। और ड्राफ्टिंग आपका थ्री डी का काम नहीं करता, थ्री डी के लिए आप थ्री डी मॉडलिंग पे जाके अपने काम करना है तो थ्री डी मॉडलिंग पे काम करेंगे। तो ये ड्राफ्टिंग एनिमेशन वर्क स्पेस जो है इस पर भी हम काम करेंगे। तो ऑटोकैड में पहले जो टूल्स होंगे सारे के सारे वो ड्राफ्टिंग के होंगे, उसके बाद आपके जो टूल्स होंगे वो थ्री डी मॉडलिंग के, और उसके बाद हम अपना सिविल के काम कंप्लीट करेंगे। और नेक्स्ट जो आपका इंटरफेस है सिविल होम ड्राइंग्स है आपके पास, तो ये देख सकते हैं आप, आपके पास ये टू डी ड्राइंग है, ग्राउंड फ्लोर बना हुआ है यहाँ पे, तो हम ये बनाएंगे, इसके ऊपर काम करेंगे। एक और मॉडल आपको सामने नजर आ रहा होगा, तो इसमें मरला भी बताया हुआ है कि कितने मरले पे ये मकान बना हुआ है, फीट, और इसमें स्पेसिफिक मेजरिंग यूनिट के थ्रू देखें कंप्लीट इसमें डिटेल दी हुई है, देख सकते हैं आप। अब वही मकान जो है, वही चीज़ जो है वो थ्री डी मॉडल में कन्वर्ट हो गया। थ्री डी मॉडलिंग आपको सामने नजर आ रही होगी, तो ये थ्री डी में हमने कन्वर्ट किया उसको। और अब थ्री डी में कन्वर्ट तो कर लिया, लेकिन थ्री डी के अंदर भी अगर आपने फॉर एग्जांपल कोई असेंबली, आपने फॉर एग्जांपल उसके अंदर फर्नीचर लगाना है, फर्नीचर वगैरह लगाना है, तो आप वो फर्नीचर लगा सकते हैं। तो वो देख सकते हैं, हमने कंप्लीट फर्नीचर भी लगा के आपको बता दिया कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें और किस तरह कंप्लीट आपको रूम्स, बेडरूम्स कहाँ पे है, किचन, तो ये सारी चीज़ें बना के बता दी। उसके बाद फ्रंट एलिवेशन भी देखना है, तो फ्रंट एलिवेशन आपको सामने नज़र आ रहा है, ये भी थ्री डी मॉडलिंग में हमने किए। और ये था जी हमारे पास ऑटोकैड सिविल या फिर ऑटोकैड आर्किटेक्चर भी इसको कह सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आपको इस लेसन की समझ आई होगी और आपको ऑटोकैड के बारे में कंप्लीट Introduction मिल गया होगा कि ऑटोकैड है क्या और इस पर काम कैसा, कैसे किया जाएगा और किस तरह हम काम करते हैं। तो इंशाअल्लाह ऑटोकैड के ऊपर कंप्लीट जो आपकी ऑटोकैड की two D drawings, three D drawings, three D modelings, assemblies, उसके अलावा आपने थ्री डी में जो फ्रंट एलिवेशन और उसके अलावा फाउंडेशंस वगैरह, ये कंप्लीट डिटेल से आपको समझाऊंगा और आपको इंशाअल्लाह कंप्लीट आपको ऑटोकैड पे आसानी से काम आप कर सकेंगे। आपके सामने अगर कोई भी चीज़ पड़ी हुई है तो आप उस पर, आप उसे अपने ऑटोकैड में ड्रॉ कर सकेंगे। और उसके अलावा मटेरियल अप्लाई करना भी आपको सिखाऊंगा। और इसके अलावा आपने अगर मटेरियल के अलावा आपने रेंडरिंग्स करनी है, आपने कैमरा या एनिमेशन कैमरा वगैरह लगाना है, अपने कैमरे का फंक्शन ये होता है कि आपकी जो कंप्लीट आपका ऑटोकैड तो हो गया, लेकिन आपने ऑटोकैड के पूरा थ्री डी बिल्डिंग हमने ड्रॉ कर ली, थ्री डी बिल्डिंग ड्रॉ करने के बाद इसके अंदर क्या क्या लगा हुआ है वो सारा का सारा स्ट्रक्चर भी आपको दिखाऊंगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में मिलूंगा, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।